कार्य बाधा दूर करने के उपाय। जीवन में कई समस्याओं का सामना कभी न कभी हर व्यक्ति को करना पड़ता है। समस्याएं तो जीवन में आती रहती है, लेकिन जब कोई समस्या नासूर बन जाए तब व्यक्ति काफ़ी मानसिक दबाव में फंस जाता है। कुछ ऐसे व्यक्ति हैं जिन्हें समस्या तो आती है पर उसका समाधान भी शीघ्र हो जाता है, लेकिन कुछ ऐसे व्यक्ति भी हैं जिन्हें बार-बार परेशानियों का सामना करना पड़ता है। जिन्हें बार-बार परेशानियों से गुजरना पड़ता है उन्हें नीचे गए उपायों में से कोई भी एक उपाय अपना कर देखना चाहिए, क्योंकि इन्हें करने से आपकी समस्या का समाधान काफ़ी हद तक मिल जाएगा। घर से बाहर निकलते समय यदि अपना दायां पांव पहले बाहर निकालेंगे तो आप जो भी काम करने जा रहे हैं उसमें सफलता मिलेगी। यदि आपके कामों में लगातार बाधा आ रही है तब आपको सुबह सवेरे उठकर स्नानादि के बाद गीता में लिखे ग्यारहवें अध्याय का पाठ रोज करना चाहिए। इससे शीघ्र ही आपकी समस्या का समाधान हो जाएगा। यदि बार-बार काम बिगड़ रहे हैं तब आपको घर में श्यामा तुलसी का पौधा लगाना चाहिए और संध्या समय में तुलसी के पौधे के नीचे शुद्ध घी का दीपक जलाना चाहिए। जब तक समस्या का समाधान ना हो जाए आप ये काम करते रहें और पूरी श्रद्धा से करें। जब आप घर से बाहर निकल रहे हैं तब ये देखें कि कौन सा स्वर चल रहा है, अर्थात अपनी नाक में से श्वास बाहर छोड़ें और देखें कि किस नाक से हवा ज़्यादा तेज़ी से बाहर आ रही है। जिस नाक से हवा ज़्यादा बाहर आ रही है तब उसी तरफ का पैर पहले बाहर निकालें। कार्य बाधा दूर करने के लिए आप सुबह के समय हनुमान जी के मंदिर जाएं और हनुमान जी के दर्शन करें। फिर उनकी प्रतिमा से अपनी उंगली में थोड़ा सिंदूर लगाएं और सीता जी की प्रतिमा के समक्ष अपनी समस्या को कह डालें। समस्या कहने के बाद उस सिंदूर को माता सीता के चरणों पर लगा दें। मान्यता है कि नौ दिन में समस्या का समाधान हो जाएगा।
थोड़े से दाने चावल से लेकर उन्हें महीन पीस लें और पीसने के बाद थोड़ी हल्दी मिला दें। हल्दी मिले मिश्रण से घर के प्रवेश द्वार पर ओम लिख दें। ऐसा करने पर घर में किसी प्रकार की बाधा नहीं आएगी। यदि आपके व्यवसाय में किसी प्रकार की कोई बाधा आ रही है अथवा व्यवसाय में स्थिरता नहीं है, तब सफ़ेद कपड़े की ध्वजा पीपल के वृक्ष पर लगा दें। इससे व्यवसाय में प्रगति होगी। जब भी आप किसी काम के लिए बाहर जाते हैं, तब एक सिक्का अथवा अपनी सामर्थ्य अनुसार कुछ पैसे हाथ में लेकर बाहर निकालें और रास्ते में किसी भिखारी को दे दें। इससे भी कार्यों की बाधा दूर होती है। दिवाली से पहले धनतेरस से श्री गणेश स्तोत्र का पाठ लगातार तीन दिन तक करें। पाठ के बाद गाय को हरी घास अथवा कोई हरी सब्जी खिला दें। ऐसा करने से कई प्रकार की बाधाएं दूर हो जाती हैं। भगवती दुर्गा को यदि 21 दिन तक लगातार गहरे लाल रंग के फूल अर्पित करके धूप दीप जलाकर 108 बार दुर्गा के बीज मंत्र का जाप किया जाए, तब कार्यों में बाधाएं नहीं आएंगी। प्रातः समय में दीपक जलाकर उसमें दो अखंडित लौंग अथवा बिना टूटी लौंग डाल देने के बाद घर से बाहर जाने से कार्य में आने वाली रुकावट दूर होती है। शनिवार के दिन सरसों का तेल व काली उड़द की दाल दान देने से समस्त बाधाएं दूर होती हैं। गीता के ग्यारहवें अध्याय के छत्तीसवें श्लोक को लाल स्याही से लिखकर घर में टांग दें। इससे घर की सारी बाधाएं दूर होंगी। घर के बाहर जाते समय दही में मीठा मिलाकर खाएं, इससे कार्य बाधा दूर होगी। तुलसी के चार पांच पत्ते खाकर घर से निकलेंगे तब कार्यों की रुकावट दूर होगी। पांच बत्ती का दिया बनाकर उसे हनुमान जी के मंदिर में जलाकर आने से परेशानियों से छुटकारा मिल जाता है। सुबह सवेरे उठकर माता भगवती दुर्गा को पांच लाल पुष्प चढ़ाकर पूजा करने से भी कार्यों में सफलता मिलती है। अश्विनी नक्षत्र में पीपल का बांधा लाकर लाल धागे में लपेटकर बाई भुजा पर बांधने से कार्यों में आने वाली बाधाओं से राहत मिलेगी।
यदि आपकी कुंडली के लगन में राहु अथवा केतु स्थित है, तब आपको राहु अथवा केतु के मंत्र जाप प्रतिदिन संध्या समय में करने चाहिए। ऐसा करने से राहु केतु के कारण जो बाधाएं आ रही हैं वह दूर होगी। एक सुपारी पर मोली का धागा लपेटकर उसे गणपति के रूप में स्थापित किया जाता है। आप भी ऐसा करें। सुपारी पर मोली लपेटकर उसे गणपति के रूप में स्थापित करके संक्षिप्त सा पूजन करें। ऐसा करने पर कार्य सफल होंगे। घर में एक श्यामा तुलसी का पौधा लगाएं और उसे प्रतिदिन अर्घ देकर धूप दिखाएं। ऐसा करने पर पूरा दिन सफल रहेगा। आप किसी विशेष कार्य को करने जा रहे हैं तब एक नारियल पर कुमकुम का तिलक करके अपने साथ ले जाएं। ऐसा करने पर कार्य सफल रहेगा और कार्य सफल हो जाता है तब उस नारियल को उचित दक्षिणा के साथ गणेश मंदिर में दे दें। सुबह के समय भगवान शिव के समक्ष पंचमुखा दिया प्रतिदिन जलाए। ऐसा करने पर कार्य सफल होंगे। यदि किसी मंदिर में आप अनाज के सात दाने चढ़ाते हैं तब भी आपको कार्यों में सफलता मिल जाएगी। प्रतिदिन भगवान गणपति पर दुर्वा चढ़ाकर कार्य करने के लिए निकलने से सफलता मिलेगी। प्रतिदिन नियमित रूप से तुलसी के पौधे में जल अर्पित कर उसकी प्रदक्षिणा परिक्रमा करने से आपके कार्य सफल होंगे। सुबह जब सोकर उठें तब अपना दायां पांव पहले जमीन पर रखें, इससे कार्य सफल होंगे। शनिवार के दिन शाम के समय पीपल के वृक्ष के नीचे सात दीपक जलाएं। उसके बाद वृक्ष की सात बार परिक्रमा करें। सब बाधाएं दूर होंगी और कार्य सफल होंगे।